आखिर थायराइड क्या है, क्यों होता है और इसे कैसे ख़त्म करें? आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा घरेलू उपाय जिसे आजमा के आपके थायराइड में आपको तुरंत ही फ़ायदा दिखना शुरू हो जाएगा। इससे के साथ साथ अगर आप थायराइड के लिए कोई एलोपैथी दवाई ले रहे हैं तो उसकी जगह ऐसी होम्योपैथी दवाई के बारे में भी जानकारी दूंगी जिससे आपका थायराइड भी जल्द से जल्द क्योर होगा और दवाइयाँ भी छूट जाएगी। वैसे थायराइड आखिर है क्या और क्यों होता है? ये एक साइलेंट किलर बीमारी की तरह है जो शरीर को धीरे धीरे अपने गिरफ्त में लेती है। ये गले में एक तितली जैसी आकार की ग्रंथि होती है जो थायरॉक्सिन हार्मोन को बनाती है। ये हार्मोन शरीर में blood pressure, heart rate, energy level, metabolism और मूड तक को मेंटेन रखता है। जब इस हार्मोन का प्रोडक्शन शरीर में कम या ज़्यादा होने लगता है तो हमारे शरीर को कई तरह की बीमारियां घेरना शुरू कर देती है। थायराइड को कंट्रोल करने के लिए अगर आप एलोपैथी मेडिसिन ले रहे हैं तो एक बार किसी होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट करके होम्योपैथिक मेडिसिन जैसे कि कैल्केरिया कार्ब या थायरॉयडिज्म नाम की जो दवाइयाँ मौजूद हैं उनके बारे में डिस्कस करें। अब जल्दी से जान लेते हैं थायराइड को घर बैठे ठीक करने के नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे में आपको कोई ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। आपको बस इस तरह के एक छोटे से अदरक के टुकड़े को लेना है और उसे धोकर साफ कर लेना है और फिर इसके छिलके को निकाल के छोटे-छोटे पीसेस में कुछ इस तरह से कट करके ग्राइंडिंग जार में डाल देना है और ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। जब ये ग्राइंड हो जाए तब इसे ग्लास में छान कर निकाल लें और ऊपर से आधे से पौने ग्लास जितना पानी और ऐड कर लें। उसके बाद इसी में ऐड करें एक चम्मच अलसी का पाउडर और एक चम्मच शहद और ये बिना कोई एफर्ट्स के पीने के लिए बिल्कुल रेडी है। इस नुस्खे को आपको हर ऑल्टरनेट डे यानी कि एक दिन छोड़कर रोज़ सुबह अपनी थायराइड की दवाई लेने के बाद पी लेना है। इससे आपका थायराइड भी 15 दिनों के अंदर ठीक होगा। साथ ही आपको थायराइड की वजह से होने वाली परेशानियां जैसे कि बालों का रूखापन, उनका झड़ना, ज़्यादा पसीना आना या फिर सुस्ती या वेट गेन जैसी तकलीफों को दूर करने में बहुत ही मदद मिलेगी। इसी के साथ साथ दिन में सिर्फ एक बार 10 मिनट के लिए इन आसन को फॉलो करें जो कि है सूर्य नमस्कार, सर्वांगासन या फिर नौकासन। इससे वजन नहीं बढ़ता है, साथ ही ये थायराइड ग्लैंड में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। इस नुस्खे के साथ इन चीज़ों को फॉलो करने पर आपको कुछ ही दिनों में बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जाने से पहले वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक करके शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलें।